सभी विद्यार्थियों का सेमेस्टर थर्ड वाले का यहाँ पर स्वागत। और आज हम बात करेंगे जो स्रावी ग्रंथियाँ हैं उसके भाग दो के बारे में। तो मैं बताना चाहूँगा जलरंध्र के बारे में। जलरंध्र आर्द्र उष्ण उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के पौधों में उपस्थित जल को निस्राव करने वाली संरचनाएं हैं जो पत्तियों के उपांत तथा शीर्ष पर स्थित होते हैं। आर्द्र वातावरण में वाष्पोत्सर्जन कम होने से जब पौधे का मूल दाब व निस्रवण दाब बढ़ जाता है, उस समय जलरंध्र सक्रिय हो जाते हैं। ऐसी दशा में मूल दाब के कारण जल कोशिकाओं से निकलकर जो पर्ण मध्योतक के अंतरकोशिक अवकाशों में एकत्रित हो जाता है तथा फिर बूंद रूप में जलरंध्र द्वारा बाहर आ जाता है। इस क्रिया को बिंदु स्राव कहते हैं। एग्जाम्पल देना चाहूँगा मैं, एनामीटा कॉकुलस, ग्रोनोकेरियम पायरिफॉर्मी आदि कुछ पौधों में एक कोशिकीय जलरंध्र पाए जाते हैं। ये बाह्य त्वचीय कोशिकाओं में छोटे छोटे श्लेष्मकीय पेपिला के रूप में निकलते हैं। पेपिला में क्यूटिकल अनुपस्थित अथवा एक <coughs> छिद्रिल परत के रूप में होती है। Phaseolus multiflorus, Piper nigrum, Machaerium oblongifolium आदि पौधों में रोम जलरंध्र पाए जाते हैं। ये समुंड शल्करूपी बहुकोशिकीय संरचनाएं हैं। इनका एक छह कोशिकीय भाग जिसे फुट कहते हैं बाएं त्वचा में अंतःस्थापित रहता है। फुट की दूरस्थ कोशिका में रोम दो कोशिकीय काय संलग्न रहता है। काय की समीपस्थ कोशिका में जीर्ण के समान गर्त पाए जाते हैं। जलरंध्र के परिपक्व होने पर अंतस्थ कोशिका मृत हो जाती है तथा इसमें एकत्रित जल बाहर निकलता है। अधिकांश जो एंजियोस्पर्म है में पाए जाने वाले जलरंध्रों में वाहिनिकाएं होती है। ये पत्तियों के उपांतों अथवा शिराओं के अंतस्थ छोर पर पाए जाते हैं। शिराओं के अंतस्थ छोर पर स्थित संवहन पुलों के चारों ओर <coughs> स्थित पर्ण मध्योतक कोशिकाएं विभाजित होकर प्रोलिफेरेशन टिश्यू बनाती है, जिसे एपिथेम कहते हैं। इनकी कोशिका भित्ति पतली तथा कोशिका द्रव्य सघन होता है। एपिथेम कोशिकाओं में पर्ण मध्योतक कोशिकाओं के समान क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता है। एपिथेम के ऊपर स्थित बाह्य त्वचा की कोशिका विभाजित होकर दो द्वार कोशिकाएं <coughs> बनाती है। इन कोशिकाओं में <coughs> रंध्र की द्वार कोशिकाओं के समान गति नहीं होती है। एपिथेम में अंतराकोशिका अवकाशों में सुविकसित तंत्र पाया जाता है, जिसका अंतस्थ वायु वाहिनिकाओं से निकट संपर्क होता है।
ह्यूमिडिटी तथा मूल दाब के बढ़ने पर जल वाहिनिकाओं से निकलकर एपिथेम की अंतराकोशिका अवकाशों में एकत्रित हो जाता है तथा जलरंध्र के सिरे पर स्थित <coughs> छिद्र द्वारा बूंदों के रूप में बाहर निकल जाता है। अगली ग्रंथि है <clears throat> मकरंद कोश। सामान्य रूप से मकरंद कोश पुष्प में पाए जाते हैं, परंतु कभी-कभी ये कायिक अंगों में भी उपस्थित होते हैं। पुष्प में पाए जाने वाले मकरंद कोश पुष्प मकरंद कोश व कायिक अंगों में पाए जाने वाले मकरंद कोश पुष्प बाह्य मकरंद कोश कहलाते हैं। मकरंद कोश द्वारा स्रावित मकरंद कीटों को आकर्षित करता है। मकरंद कोश की कोशिकाओं का कोशिका द्रव्य सघन होता है तथा उनमें माइटोकॉन्ड्रिया तथा अंतर्द्रव्य जाल का बाहुल्य होता है। कुछ विशेष प्रकार के मकरंद कोशों में संवहन ऊतक भी पाया जाता है, <coughs> जिसमें मुख्य रूप से फ्लोएम तत्व ही होते हैं। इनमें मकरंद का विसरण रंध्रों के द्वारा होता है। मकरंद में जो पदार्थ पाए जाते हैं उनमें सुक्रोज, ग्लूकोज, फ्रक्टोज के अतिरिक्त एमिनो एसिड्स भी पाए जाते हैं। इस तरह से हमने अब तक जितनी भी बाह्य जो सेक्रेटरीज ग्लैंड है उनके बारे में पढ़ा है, जिनमें मकरंद कोश है, जलरंध्र है <coughs> और ग्रंथिल रोम है, जो जितने भी पादप हैं, इंसेक्टिवोरस प्लांट ड्रोसेरा है, नेफेंथीज है, इनमें पाए जाते हैं। इस तरह से प्लांट के जो स्रावी ऊतक हैं <coughs> उनके द्वारा एक्सटर्नल सेक्रेटरी स्ट्रक्चर बनाई जाती हैं। अगले हम वीडियो में हम प्लांट में पाई जाने वाली आंतरिक स्रावी संरचनाओं के बारे में बात करेंगे। सभी का धन्यवाद।